सब्सक्राइब करने के बाद घंटा दबाएं ताकि आप अगली वीडियो घंटा न मिस कर पाए। तो भाई यार चलिए आज की इस वीडियो में हम spice money एप्लीकेशन से flight ticket book करना सीखते हैं। लेकिन वैसे मैं आपको बता दूं ना, यह वीडियो ज़्यादा लॉन्ग नहीं है, केवल सात ही मिनट का है। तो इस वीडियो को एक जगह बैठ के आराम से ध्यान से देख लीजिएगा, रोटेट करके देखिएगा ताकि आपको अच्छे तरीके से फुल स्क्रीन में दिखाई दे और आप अच्छे तरीके से समझ जाए। और यदि नहीं समझ पाएंगे ना तो भाई फिर आप यही बोलेंगे
ये बहन सारे मिलके हमको पागल बना रहे।
यार खैर छोड़िए, चलिए आज की इस वीडियो को हम शुरू करते हैं। तो भाई यार टिकट बुक करने से पहले मैं आपको बता दूं, यदि आपके फ्लाइट के टिकट का दाम जो है पाँच हज़ार रुपये है तो आपके वैलेट में पाँच हज़ार रुपये रहना चाहिए। और यदि आपके वैलेट में पाँच हज़ार रुपये नहीं है तो आप अपने वैलेट में सबसे पहले ऐड कर लीजिएगा, तब जाके आप अपने फ्लाइट का टिकट जो है बुक करिएगा। अब चलिए हम मोबाइल स्क्रीन पर चल के आपको दिखाते हैं कि भाई आप कैसे जो है बुक करेंगे। तो भाई चलिए सबसे पहले हम यहाँ पर spice money एप्लीकेशन को ओपन कर लेंगे। फिर उसके बाद में हमारा अमाउंट जो है three thousand eight hundred eighty one यहाँ पर वैलेट बैलेंस देख सकते हैं। फिर उसके बाद में अब हम यहाँ पर स्क्रॉल करेंगे, फ्लाइट्स के ऑप्शन पर यहाँ पर हम क्लिक कर देंगे। तो चलिए यहाँ पर हम फ्लाइट्स के ऑप्शन पर क्लिक कर देते हैं। फिर उसके बाद में हमारा यहाँ पर नया टैब जो है ओपन हो जाएगा। फिर उसके बाद में हमें क्या करना है, कहाँ से कहाँ तक जाना है, हमें ये यहाँ पर एंटर करना पड़ेगा। तो चलिए फ्रॉम पर हम यहाँ पर क्लिक करते हैं, इंटर ओरिजिन के ऑप्शन पर क्लिक करके कहाँ से जाना है, हमें किस एयरपोर्ट से जाना है, अब हमें यहाँ पर एंटर कर देना पड़ेगा। तो चलिए हम यहाँ पर एंटर कर देते हैं। एंटर करने के बाद में टू के ऑप्शन पर क्लिक करके कहाँ तक जाना है हम यहाँ पर ये एंटर कर देंगे। एंटर करने के बाद में अब हमें यहाँ पर डेट सेलेक्ट कर देना है, किस डेट को हमें जर्नी करना है वो डेट सेलेक्ट करके अब हमें एडल्ट के ऑप्शन पर क्लिक करके हमें कितने पैसेंजर जो है जा रहे हैं वो हमें यहाँ से सेलेक्ट कर लेना पड़ेगा। फिर उसके बाद में डायरेक्ट फ्लाइट से सेलेक्ट करना चाहते हैं तो यहाँ से सेलेक्ट कर लेंगे। मैं डायरेक्ट सेलेक्ट करना चाहता हूँ, सेलेक्ट करके फ्लाइट सर्च के ऑप्शन पर क्लिक कर दूंगा। फिर उसके बाद में प्लीज वेट का ऑप्शन आएगा। फिर उसके बाद में यहाँ पर आपकी जो फ्लाइट्स है वहां तक जाते हैं, जहां तक आपने सर्च किया वो यहाँ पर शो होने लगेंगे। फिर अपने टाइम के हिसाब से आप अपने फेयर टिकट के हिसाब से यहाँ से आप सेलेक्ट कर लीजिएगा। तो चलिए हम यहाँ पर ये वाले फ्लाइट जो है सेलेक्ट करना चाहते हैं तो हम यहाँ पर बुक now के ऑप्शन पर जो है क्लिक कर देंगे। क्लिक करने के बाद में फिर उसके बाद में यहाँ पैसेंजर डिटेल्स का ऑप्शन आ जाएगा। फिर यहाँ से वाराणसी टू, यहाँ पर जैसा कि देख सकते हैं यहाँ पर कहाँ से कहाँ तक जाना है ये हमें सर्च कर लेना पड़ेगा। यहाँ पर से फिर से हमें देख लेना पड़ेगा एक बार। फिर उसके बाद में हम अपना डेट भी देख लेंगे। फिर उसके बाद में यहाँ फर्स्ट नेम में टाइटल जो है हम यहाँ पर मिस्टर सेलेक्ट करके अपना नेम जो है आईडी कार्ड पर जो हमारा आधार कार्ड जो हम ले जाना पड़ेगा ना, तो आधार कार्ड पर जो है वही नेम हम यहाँ पर एंटर करेंगे। जो गवर्नमेंट आईडी है वो हम यहाँ पर एंटर कर देंगे। फिर मेल है तो मेल सेलेक्ट कर लेंगे। फिर डेट ऑफ बर्थ हम यहाँ पर अपना जो है सेलेक्ट कर लेंगे। लेकिन मैं आपको बता दूं ना, जो आपका गवर्नमेंट आईडी है उसी के हिसाब से सेलेक्ट करिएगा, सेम वैसा ही सेलेक्ट करिएगा। फिर इसके बाद में हम यहाँ पर अपना एड्रेस जो है यहाँ पर एंटर कर देंगे जो हमारे आधार कार्ड पर है। तो चलिए एड्रेस एंटर कर देंगे। एड्रेस एंटर करने के बाद में हम यहाँ पर सिटी जो है हम यहाँ पर अपना सिटी जो है एंटर कर देंगे। फिर उसके बाद में अब हम यहाँ क्या करेंगे, यहाँ पर अपना जो है मोबाइल नंबर एंटर कर देंगे। तो चलिए यहाँ पर हम अपना मोबाइल नंबर एंटर कर देते हैं। फिर उसके बाद में हम यहाँ पर क्या करेंगे, यहाँ पर हम अपना ईमेल आईडी जो है एंटर कर देंगे। तो चलिए यहाँ पर हम अपना ईमेल आईडी एंटर कर देते हैं। फिर उसके बाद में अब हम क्या करेंगे, यहाँ पर से अब हम क्या करेंगे, नीचे आएंगे, सिलेक्ट सीट का ऑप्शन जो देख रहे हैं हम इस सीट के ऑप्शन पर क्लिक करके हम अपने चॉइस की जो है सीट यहाँ पर से सेलेक्ट कर सकते हैं। फिर यहाँ देखिए ये तो रिजर्व है भाई हमारी। फिर उसके बाद में यहाँ पर देखते हैं यहाँ, लेकिन यहाँ पर आपको प्राइस भी देना पड़ेगा। यहाँ देखिए ये कुछ ऐसा प्राइस है, ढाई सौ प्राइस है। तो चलिए हम दूसरी सीट सेलेक्ट करते हैं जो कि सस्ती है। यहाँ पर यदि आप यहाँ पर नहीं सेलेक्ट करेंगे ना तब पर भी आपको सीट कंफर्म मिलेगी। तो चलिए हम यहाँ पर ये वाली सीट जो है सेलेक्ट कर लेते हैं ट्वेंटी ए। तो ये प्राइस जो है डेढ़ सौ देख सकते हैं। यहाँ पर हम यहाँ सेलेक्ट करते हैं। सेलेक्ट करने के बाद में यहाँ ट्वेंटी ए सेलेक्ट है सीट यहाँ पर, फिर कंटिन्यू के ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे। फिर उसके बाद में यहाँ पर आपका पूरा डिटेल जो है शो होने लगेगा, फिर से आप यहाँ पर चेक कर लीजिएगा। फिर उसके बाद में हम यहाँ पर फेयर डिटेल्स पर क्लिक करते हैं तो हमारा ये फेयर डिटेल जो है शो होने लगता है। फिर उसके बाद में क्लोज के ऑप्शन पर हम क्लिक कर देंगे। तो चलिए यहाँ पर हम क्लोज के ऑप्शन पर क्लिक कर देते हैं। वैसे यहाँ पर आप अपना फेयर डिटेल्स देख लीजिएगा, टैक्स कितना कटा है और जी एस टी कितना लगा है, सीट चार्जेस जो है वो यहाँ पर शो होने लगेगा। तो चलिए हम इसे नहीं देखना चाहते हैं तो मान लीजिए देख लिए हैं। अब इसके बाद में हम क्या करेंगे, यहाँ क्लोज के ऑप्शन पर आकर फिर से अब हमें क्या करना पड़ेगा, टिकट के ऑप्शन पर अब हमें क्लिक करना पड़ेगा। नहीं, उससे पहले हमें यहाँ पर एक्सेप्ट करना पड़ेगा। फिर उसके बाद में टिकट के ऑप्शन पर क्लिक कर देना पड़ेगा। फिर उसके बाद में यस के ऑप्शन पर हम क्लिक कर देंगे। फिर उसके बाद में यहाँ पर देखिए आपका टिकट जो है प्रोसेस आएगा, कंफर्मिंग your flight booking. फिर उसके बाद में आपका कुछ अंडर प्रोसेस ऐसा होगा। तो चलिए ये जैसा कि देख सकते हैं। फिर उसके बाद में हमारी टिकट जो है बुकड हो जाएगी। ये जैसा कि देख सकते हैं हमारा यहाँ पर पी एन आर जो है ये शो रहा है। फिर उसके बाद में हमारा टिकट जो है बुकड हो गया है। अब इसके बाद में हमें क्या करना पड़ेगा, यहाँ व्यू टिकट के ऑप्शन पर क्लिक करना पड़ेगा। वैसे मैं या आप मेरी डिटेल्स देख सकते हैं, जहाँ व्यू टिकट के ऑप्शन पर अब हमें क्लिक करना पड़ेगा। तो चलिए यहाँ पर क्लिक करते हैं। क्लिक करने के बाद में आपकी टिकट जो है शो होने लगेगी। अब इसे आपको प्रिंट करना पड़ेगा। तो चलिए यहाँ प्रिंट टिकट के ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे ना तो ये आपकी टिकट जो है आपके गैलरी में जो है डाउनलोड हो जाएगी। कुछ इस टाइप में आपकी टिकट है, आप इसे जाके प्रिंट करवा सकते हैं। अब तो भाई बस आज के इस वीडियो में इतना ही। तो वीडियो पसंद आया तो लाइक करिएगा और नहीं पसंद आया तब पर भी लाइक करिएगा। और कोई Question हो तो कमेंट बॉक्स में जरूर लिखकर बताइएगा। और कोई और चैनल पर पहली बार विजिट किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर लीजिएगा।
समझ रहे हो? समझ रहे हो आप? समझ रहे हो ना?